Yes, the topic of today in arrangement class of mine, physical components of our devices of CPU. मतलब, वो डिवाइसे जिससे हम कंप्यूटर में रोज काम करना चाहते हैं, या मोबाइल हो, समर्ट वाच हो, मैं जब भी पढ़ाता हूं, तो मेरे आइडियास में ज्यादार मैं मोबाइल और समार्ट वाच को ज्यादा ले लेता हूं, ताकि उससे आप ज्यादा ओ सैमुलियर हैं. तो फैमिलियर चीज से बात करने या रिलेशन में बनना बड़ा असान हो जाता है जैसे ममी पापा या भाई बहन से कुछ शेर करना कितना असान है लेकिर एकाएक अगर मैं इससे कुछ यह नए लड़का है मरिया नए श्टुडेंट है वेलकम है इसका तो इस समय अगर मैं इससे कुछ शेर करूँ तो यह आधा तो पहले मुझे ड़एगा धीरे धीरे मुझे फैमिलियर होगा तो जिस फैमिलियर ऑब्जेक्ट या डिवाइस को हम जानते हैं उसके थुरू अगर पढ़ा जाए तो वो चीज ज़्यादा किलियर होगी ठीक है तो मैं आपसे कोश्चन पूछ रहा हूँ प्लीज स्टेंड़ आप नए बच्चे हैं मेरे सामने आपके सामने कि ये डिवाइस में लेकाया हूँ इस डिवाइस को कभी देखा है आपने अपने क्या बोलते हैं इसको अच्यों आप खड़े हो जाईए क्या नामे उसका एक और नया बच्चा था आपी खड़े हो जा आपने हम है निखिल क्या है वो? CPU नहीं वो CPU नहीं है CPU ये नहीं है ये इसका नाम है CPU box note it that is called CPU box or cabinet have a seat and note it I will describe each and maximum parts of our boxes I am going to evaluate all the general parts of this box क्रियर है? कोई दिकर है? मतलब जिस box को आप CPU अभी तक समझ रहे हैं उसके अंदर heart क्या काम करेगा? हमारा भी skeleton है skeleton हमारा box है अपने आप में skeleton कोई काम नहीं करता वह एक ही काम करता है हमारे body को straight रखने में मदद करता है दूसरा हमारे internal organ को stay रखता है और उसकी सुरक्षा करता है हाई या ना? अगर हम heart को अपने दिल को केवल इस तरीके से भी छू दें तो heart मर जाएगा इतना नाजुक होता है वो इतना नाजुक होता है तो उसको पशाने का काम कोण कर रहा है? skeleton उसी तरीके से हमारे जो physical parts है components है या devices है उनको सुरक्षित रखने का काम ये box करती है असली में इस box का नाम है cabinet noted ऐसे एक ड्रॉइंग मना लीजे और इसका नाम आप cabinet